Welcome friends, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है crazy 4 movies पर। हम हाजिर हैं filmy talk के बिल्कुल फ्रेश एपिसोड के साथ, जहां पर हम आपको देते हैं साउथ और हिंदी डब फिल्मों से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट। तो आइए दोस्तों, बिल्कुल वक्त ज़ाया ना करते हुए स्टार्ट करते हैं filmy talk का एपिसोड नंबर 140। तो एपिसोड की शुरुआत करते हैं सबसे पहले सुपरस्टार महेश बाबू की अपकमिंग फिल्म यानी कि Sarkaru Vaari Paata से। तो ये फिल्म जो है इसी महीने की बारह तारीख को जो है केवल तेलुगु भाषा में रिलीज होने जा रही है, जहां पर कल यानी कि दो मई को इस फिल्म के ट्रेलर को जो है रिलीज करवाया जाएगा। कल शाम को चार बजकर पांच मिनट पर इस फिल्म का ट्रेलर आपको देखने को मिलने वाला है, जहां पर सेंसर सर्टिफिकेशन के हिसाब से इस फिल्म का जो ट्रेलर है वो तकरीबन दो मिनट तेईस सेकंड, दो मिनट चौबीस सेकंड के आसपास का जो है आपको देखने को मिलेगा। तो Sarkaru Vaari Paata जो है ऑलरेडी कह दिया गया है कि एक out and out commercial film होने वाली है और यहां पर महेश बाबू के ऑपोजिट हमें नजर आएंगी कीर्ति सुरेश। तो फिल्म के जितने भी अभी तक गाने वगैरह रिलीज हुए हैं, इवन जो एक छोटा सा Glimpse रिलीज हुआ है, वो सभी चीजें जो है काफी इंप्रेसिव नजर आई हैं। तो देखते हैं ये out and out commercial film का ट्रेलर कल जो है कितना बड़ा धमाका करता है। वैसे आपको इस फिल्म से कितनी उम्मीदें हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके अलावा बढ़ते हैं आज की अगली अपडेट की तरफ, जहां पर आज की अगली अपडेट निकल के आ रही है मेगास्टार चिरंजीवी और रामचरण तेजा की रिसेंटली रिलीज हुई फिल्म यानी कि acharya से। इस फिल्म का जो बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस है वो दिन प्रतिदिन जो है खराब होते जा ही रहा है। मतलब फिल्म ने जो है एक डिसेंट ओपनिंग ले भले ही ली थी, पर फिल्म जो है दूसरे दिन ही यहाँ पे क्रैश होती हुई नजर आ रही है। तो आइए बात कर लेते हैं फिल्म के दो दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में। तो acharya फिल्म ने अपने पहले दिन केवल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से जो है 29.50 करोड़ का जो है शेयर कलेक्शन कर लिया था, पर यह कलेक्शन जो है दूसरे दिन 70% जो है ड्रॉप हुआ है, जहां पर दूसरे दिन जो है केवल 5.15 करोड़ का जो है शेयर कलेक्शन निकला है। मतलब आप समझ सकते हो सीधे 29.50 करोड़ से डायरेक्ट आकर ये फिल्म जो है दूसरे दिन 5.15 करोड़ का जो है शेयर कलेक्शन करती है। मतलब 70% का जो है ड्रॉप यहां पर देखने को मिला है। और दो दिन के अंदर अंदर इस फिल्म ने अब जो है केवल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से जो है 34.65 करोड़ का शेयर कलेक्शन और 48.85 करोड़ का जो है ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। दूसरे दिन फिल्म ने जो है निजाम से यहां पर 2.20 करोड़ का शेयर कलेक्शन किया है और सिर्फ निजाम से इस फिल्म ने अब तक जो है 10.10 करोड़ का जो है शेयर कलेक्शन कर लिया है। फिल्म की अगर थिएट्रिकल राइट्स की हम बात करें तो फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड थिएट्रिकल राइट्स हैं वो 131.20 करोड़ में जो है यहां पर बिके हुए हैं, जहां पर निजाम के जो थिएट्रिकल राइट्स हैं वो 38 करोड़ में बेचे गए हैं। वहीं सीडेड के जो थिएट्रिकल राइट्स हैं वो 18.50 करोड़ में बेचे गए हैं। मतलब केवल तेलुगु स्टेट्स के जो थिएट्रिकल राइट्स हैं वो यहाँ पे 107.50 करोड़ में जो है बेचे गए हैं। तो ये जो थिएट्रिकल वैल्यू है ये अपने आप में ही बहुत ही ज्यादा है और जिस तरह से फिल्म दूसरे दिन ही क्रैश हुई है और संडे को भी कोई भी ग्रोथ जो है यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, तो जाहिर सी बात है कि फिल्म जो है कहीं पर भी अपना ये टारगेट जो है अचीव शायद ना कर पाए और शायद मंडे तक पता चल जाएगा ये फिल्म फ्लॉप पे जा रही है या फिर डिजास्टर पे जा रही है। यहाँ से इस फिल्म का हिट हो पाना बहुत ही मुश्किल है। कुछ जगहों पर सुनने तो आ रहा है कि एग्जिबिटर्स जो है फिल्म को मंडे से हटाने की प्लानिंग भी कर रहे हैं। कुछ लोग कहेंगे हम KGF chapter 2 लगा देंगे, कुछ लोग अभी भी ट्रिपल आर लगाने के लिए तैयार हैं। तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर सबसे बड़ा घाटा तो हम कहेंगे कि निज़ाम वाले को होने वाला है। निज़ाम के जो थिएट्रिकल राइट्स है इस बार दिल राजू के हाथ में नहीं आ पाया। यहाँ पर वारंगल सीनू ने जो है इस बार थिएट्रिकल राइट्स को खरीदा था। बहुत ही जोर शोर के साथ उन्होंने मतलब बताया था कि इतने करोड़ में हमने खरीदा हुआ है, पर बाद में ये फिल्म जो आज परफॉर्मेंस कर रही है बहुत ही बड़ा नुकसान उनको यहाँ पर होने वाला है। आपको बता दें कि पहले दिन भी जो 29 करोड़ का शेयर कलेक्शन निकल के आया है उसमें से 10 करोड़ के आसपास का फिक्स था। मतलब उन्हें ऐसे थिएटर्स होते हैं, ऐसे सेंटर्स होते हैं जहां पर एक फिक्स प्राइस पे जो है फिल्म को बेच दिया जाता है, बाद में कितना भी कलेक्शन करे कुछ भी करे वो कुछ भी शेयर जो है यहाँ पे देना नहीं पड़ता है। तो जिन लोगों ने फिक्स प्राइस पे भी खरीदा था उनको भी जो है यहाँ पे बहुत ही बड़ा घाटा होने वाला है। और वैसे देखा जाए तो कहीं ना कहीं राधेश्याम फिल्म के बाद ये एक और बहुत बड़ी डिजास्टर फिल्म साबित होने जा रही है। तो एक चीज भले ही फिल्म के साथ जो भी हो रहा हो, अगर फिल्म अच्छी नहीं है तो जाहिर सी बात है कि बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्म नहीं करेगी। पर मुझे जिस चीज की खुशी है वो ये है कि ये फिल्म जो है पैन इंडिया स्केल पे रिलीज नहीं हुई। बहुत अच्छा किया रामचरण तेजा ने इस फिल्म को पहले हिंदी में नहीं रिलीज करवाया, बेमतलब का फिल्म हिंदी में रिलीज होती और अगर फ्लॉप का टैग इसके हिंदी वर्जन को लग जाता तो ट्रिपल आर फिल्म के बाद बहुत ही मैं कह सकता हूं कि एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता था। तो बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया रामचरण तेजा ने, इस फिल्म को हिंदी में रिलीज नहीं किया। वो सीधे जो है अब आनी चाहिए शंकर के फिल्म के साथ और वहीं पर जो है हम उनका इंतजार करेंगे। तो वैसे मैंने भी कल इसका रिव्यू जो है acharya फिल्म का अपलोड किया था और मुझे भी फिल्म जो है कुछ खास लगी नहीं। वैसे अगर आप लोगों ने acharya फिल्म देख ली है तो आपका क्या ओपिनियन है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके अलावा बढ़ते हैं आज की अगली अपडेट की तरफ, जहां पर आज की अगली अपडेट निकल के आ रही है जाने माने डायरेक्टर यानी कि शेखर कमुला से। तो रिसेंटली लव स्टोरी जैसी एक हिट फिल्म दे चुके डायरेक्टर शेखर कमुला जो है जल्दी हमें Suriya के साथ एक फिल्म करते हुए नजर आने वाले हैं। जी हां, आज से कुछ महीनों पहले ये चीज ऑलमोस्ट जो है कंफर्म हो चुकी थी कि यहां पर शेखर कमुला जो है Suriya के साथ एक फिल्म करने जा रहे हैं और एक बीच में एक अपडेट भी निकल के आई थी जिस पर खुद शेखर कमुला ने भी कंफर्मेशन दिया था कि वो जल्दी जो है Leader 2 जो है वो बनाने वाले हैं। तो Leader 1 में जो है आपको याद होगा कि राणा दग्गुबाती थे, वो एक बहुत ही बेहतरीन फिल्म थी, उसमें राणा दग्गुबाती की परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन थी। तो कहा जा रहा है कि शायद यहाँ पे शेखर कमुला जो है Suriya के साथ Leader 2 जो है यहाँ पर वो बना सकते हैं। सुनने में आ रहा है कि ऐसा कि शायद Leader 2 के अंदर हमें राणा दग्गुबाती शायद नजर ना आए, यहाँ पर Suriya के साथ जो है शेखर कमुला यहाँ पर इस फिल्म के सीक्वल को बनाएंगे। क्योंकि खबरों के हिसाब से अभी तक ये तो कंफर्म नहीं हुआ है कि Leader 2 ही बनेगी, पर ये ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है कि शेखर कमुला और Suriya जो है एक पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म के साथ जो है वो आ रहे हैं। वैसे एक लंबे समय के बाद शेखर कमुला जो है एक पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म के साथ आ रहे हैं। तो देखते हैं आने वाले समय में इस फिल्म से रिलेटेड जो भी अपडेट निकल के आती है हम आप तक जरूर लाएंगे। इसके अलावा बढ़ते हैं आज की अगली अपडेट की तरफ, जहां पर आज की अगली अपडेट निकल के आ रही है समांथा की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म यानी कि Yashoda से। तो इस फिल्म का जो फर्स्ट Glimpse है वो जल्द ही रिलीज होने जा रहा है, जहां पर 5 मई को सुबह ग्यारह बजकर सात मिनट पर इस फिल्म के पहले Glimpse को जो है रिलीज करवाया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि Glimpse के अंदर इक्का दुक्का डायलॉग्स जो है वो भी ऐड कर दिए जाएं, ताकि एटलीस्ट पता चले कि मेकर्स जो है हिंदी डबिंग को लेकर कितने सीरियस हैं। इसके अलावा बढ़ते हैं आज की अगले अपडेट की तरफ और बात करते हैं आने वाली कुछ upcoming Hindi डब फिल्मों के बारे में। तो वैसे किसी फिल्म की release date तो अनाउंस नहीं हुई है, पर दो फिल्मों की डबिंग और सेंसर सर्टिफिकेशन जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, जिसमें से पहला नाम निकल के आता है नागा शौर्य और रितु वर्मा स्टारर तेलुगु फिल्म यानी कि वारुडु कावाले नेनु का। तो इस फिल्म की जो हिंदी डबिंग है वो आदित्य मूवीज ने कंप्लीट करवा ली है। वहीं दूसरी तरफ इसी साल रिलीज हुई सुपरहिट तेलुगु कॉमेडी फिल्म यानी कि डीजे टिल्लू, इस फिल्म की जो डबिंग है वो भी आदित्य मूवीज ने कंप्लीट करवा ली है। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इन दोनों फिल्मों को वो कितनी जल्दी लाते हैं। वैसे तो आदित्य मूवीज वाले आजकल जो है काफी जल्दी जल्दी फिल्मों को ला रहे हैं, ओटीटी पे रिलीज करवा रहे हैं। तो देखते हैं, उम्मीद करते हैं कि फिल्म जो है आपको जल्द से जल्द देखने को मिल जाए। इसके अलावा बढ़ते हैं आज की आखिरी अपडेट की तरफ और बात करते हैं KGF chapter 2 के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में। तो फिल्म ने जो है फाइनली हजार करोड़ के आंकड़े को पार कर लिया है। तो आज फिल्म को रिलीज हुए अठारह दिन हो चुके हैं और सत्रह दिन के जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो निकल के आ चुका है। जहां पर सबसे पहले बात करें फिल्म के हिंदी डब वर्जन के बारे में, तो फिल्म ने जो है केवल अपने हिंदी वर्जन से जो है शनिवार को 7.25 करोड़ का नेट कलेक्शन कर लिया है और ऐसा करते हुए सत्रह दिन के अंदर अंदर इस फिल्म ने केवल अपने हिंदी वर्जन से 360.31 करोड़ का नेट कलेक्शन कर लिया है। बात करें स्टेट वाइज कलेक्शंस की, तो कर्नाटका से इस फिल्म ने अब तक 90 करोड़ का शेयर कलेक्शन और 156 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। फिल्म ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से अब तक 78.30 करोड़ का शेयर कलेक्शन और 126.10 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। तमिलनाडु से फिल्म ने 17 दिन के अंदर अंदर 41 करोड़ का शेयर कलेक्शन और 84.75 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। वहीं केरला से फिल्म ने जो है 25 करोड़ का शेयर कलेक्शन और 54.05 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। और ऐसा करते हुए फिल्म ने 17 दिन के अंदर अंदर वर्ल्ड वाइड 1114 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन और 500 करोड़ का यहां पर शेयर कलेक्शन कर लिया है। तो लगातार दूसरी एक और पैन इंडिया फिल्म जिसने यहां पर हजार करोड़ के आंकड़े को पार कर लिया है। फिल्म को रिलीज हुए केवल सत्रह दिन हुए हैं और देखा जाए तो अभी भी बॉक्स ऑफिस पर आ, कह सकते हैं कि हर एक स्टेट में जो है पूरी तरह से अभी भी जो है अपना होल्ड ये फिल्म बना के रखी हुई है। हिंदी में दो फिल्में रिलीज हुई हैं, उनको भी कुछ बहुत out of the box response जो है नहीं मिला है। Acharya फिल्म का भी जो रिस्पॉन्स है वो दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहा है। केरला में कह सकते हैं कि अभी सीबीआई फाइव रिलीज हुई है और यहाँ पर जनगण मन अभी चल रही है, तो वहां पर थोड़ा बहुत है जो नई फिल्में हैं वो थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म कर रही है। वहीं दूसरी तरफ तमिलनाडु में कह सकते हैं कि कादू वागला रेंडु कादल भी जो है अच्छा परफॉर्म कर रही है। पर इन सभी फिल्मों के साथ साथ KGF chapter 2 जो है कहीं पर भी थमने का नाम जो है वो नहीं ले रही है। तो देखते हैं आने वाले दिनों में फिल्म का कलेक्शन किस तरीके से और आगे बढ़ता जाता है। वैसे आपने अब तक इस फिल्म को कितनी बार देख लिया है और आपको क्या लगता है कि फिल्म कितने के आंकड़े पर जाकर रुकने वाली है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों बस यहीं तक था आज का हमारा filmy talk का ये छोटा सा एपिसोड। उम्मीद करते हैं एपिसोड आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।